प्रिय विद्यार्थियों, गुड मॉर्निंग। हमने soil formation, soil profile, soil water आदि का अध्ययन किया है। हम जानते हैं सॉइल के चार मुख्य कंपोनेंट है जो इस प्रकार है: मिनरल मैटर, खनिज पदार्थ, ऑर्गेनिक मैटर, कार्बनिक पदार्थ, सॉइल वाटर, मृदा जल, सॉइल एयर, मृदा वायु। आज के व्याख्यान में हम Soil Organic Matter, मृदा कार्बनिक पदार्थ यानी ह्यूमस के बारे में अध्ययन करेंगे। मृदा में मृत कार्बनिक पदार्थों जो कि पादप तथा जंतुओं के मृत भाग तथा इनके अपशिष्ट पदार्थ होते हैं, उनके अपघटन की क्रिया से मृदा के अंदर कार्बनिक पदार्थ मिलते रहते हैं, जिससे मृदा का उपजाऊपन बढ़ता जाता है। ये कार्बनिक पदार्थ अपघटन की क्रिया से विभिन्न प्रकार के तत्व, अकार्बनिक लवण आदि वापस मृदा में मुक्त कर देते हैं। मृदा में कार्बनिक पदार्थ लगभग 10% होते हैं, लेकिन अलग-अलग परिस्थितियों में इनकी मात्रा भी अलग-अलग हो सकती है। मृत कार्बनिक पदार्थों का अपघटन मृदा में पाए जाने वाले विभिन्न माइक्रोब्स जैसे फंजाई, बैक्टीरिया, एक्टिनोमाइसिटीज आदि के द्वारा किया जाता है। मृदा में विद्यमान जो कार्बनिक पदार्थ है वो कई प्रकृति के होते हैं। उनकी रासायनिक प्रकृति भिन्न-भिन्न होती है, जैसे कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन, अमीनो अम्ल, कैरोटीनॉइड्स, एल्केलॉइड्स, टर्पिनॉइड्स आदि। सूक्ष्म जीवों द्वारा कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन आदि का अति शीघ्र डिकम्पोजिशन हो जाता है और इस कारण से ऐसे कार्बनिक पदार्थ लंबे समय तक मृदा में इकट्ठे नहीं रहते हैं।
इसके विपरीत कुछ कार्बनिक पदार्थ जैसे फिनोल, बहुलक आदि का सूक्ष्म जीवों द्वारा अपघटन काफ़ी धीमी गति से होता है। इस कारण से ये मृदा में जमा होते जाते हैं। कार्बनिक पदार्थों के अपघटन की क्रिया से CO2, hydrogen sulphide, ammonia आदि गैसें निकलती है जो वायुमंडल में चली जाती है तथा इस कार्बनिक पदार्थ के अपघटन से जो खनिज तत्व मिलते हैं वे मृदा में मिश्रित हो जाते हैं और इससे पौधों को खनिज पदार्थों की पूर्ति होती रहती है। अब हम देखते हैं फॉर्मेशन ऑफ ह्यूमस, यानी कि ह्यूमस के निर्माण के बारे में। सोइल में उपस्थित मृत कार्बनिक पदार्थों के पूर्ण डिकम्पोजिशन से बनने वाला पदार्थ ह्यूमस कहलाता है। जब मृत पादप तथा जंतुओं के भाग अपनी पहचान बनाए रखते हैं, इनका डिकम्पोजिशन नहीं होता है, तब इन्हें आसानी से पहचाना जा सकता है। ऐसे मृत कार्बनिक पदार्थ को लीटर कहा जाता है। अब इस लीटर पर सूक्ष्म जीवों द्वारा डिकम्पोजिशन की क्रिया की जाती है, जिसके फलस्वरूप यह अपनी पहचान खोने लगता है। इस आंशिक रूप से अपघटित मृत पद पादप भाग और जंतु भागों को डफ कहा जाता है, लेकिन यह भी अपनी पहचान बनाए हुए रहता है। डफ का और अधिक डिकम्पोजिशन होने पर गहरा काला भूरा अक्रिस्टलीय पदार्थ बनता है, जो अपनी पूर्ण रूप से पहचान खो चुका होता है। इसे ह्यूमस कहा जाता है। अपघटकों द्वारा कार्बनिक पदार्थों को अकार्बनिक तत्वों जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, जल एवं पोषकों में खंडित करने की क्रिया को अपघटन कहा जाता है। पादपों के मृत अवशेष जैसे पत्तियां है, छाल, बार्क, फ्लावर्स एवं जंतुओं के मृत अवशेष, उत्सर्जी पदार्थ आदि को डेट्राइटस या अपरद कहा जाता है।
अब हम अध्ययन करते हैं ह्यूमस के निर्माण की दर को प्रभावित करने वाले कारकों के बारे में। तो ह्यूमस निर्माण की क्रिया कई फैक्टर्स द्वारा प्रभावित होती है। पहला फैक्टर है डेट्राइटस की केमिकल प्रॉपर्टी। यदि अपरद काइटिन या लिग्निन से भरपूर हो तो अपघटन की दर धीमी होती है। इसके विपरीत यदि अपरद नाइट्रोजन तथा जलवीय जल विलेय तत्वों आदि से भरपूर होता है तो अपघटन भी काफ़ी तेज़ी से होता है। ह्यूमस निर्माण को प्रभावित करने वाला दूसरा कारक है क्लाइमेटिक कंडीशंस, जलवायुीय दशाएँ। ताप व मृदा में नमी अपघटन की दर को प्रभावित करने वाले महत्वपूर्ण जलवायुवीय कारक है। गर्म व आर्द्र, वार्म एंड ह्यूमिड एनवायरनमेंट में डिकम्पोजिशन की दर काफ़ी तेज होती है। इसके विपरीत low temperature and anaerobic condition में अपघटन की दर भी मंद हो जाती है। अतः ऐसे क्षेत्रों में कार्बनिक पदार्थ यानी लिटर का भंडार इकट्ठा हो जाता है। अगला कारक है अपरद का अपघटन करने वाले सूक्ष्म जीवों की प्रकृति। अगला फैक्टर है मृदा में खनिज पदार्थों की मात्रा और अंतिम फैक्टर है ऑक्सीजन की उपलब्धता। अपघटन की क्रिया में ऑक्सीजन आवश्यक होती है। इस कारण एनएरोबिक कंडीशन की अपेक्षा एरोबिक कंडीशन में अपघटन की दर भी काफ़ी तेज होती है। अब हम अध्ययन करते हैं ह्यूमस के प्रकार के बारे में। हमने देखा कि मृत कार्बनिक पदार्थों के पूर्ण अपघटन से बनने वाला पदार्थ ह्यूमस कहलाता है। यह ह्यूमस भी निर्माण प्रक्रिया के दौरान दो प्रकार का होता है, मोर ह्यूमस और मल ह्यूमस। पहले अध्ययन करते हैं मोर ह्यूमस के बारे में। इसे कच्चा ह्यूमस, रा ह्यूमस भी कहा जाता है। यह एसिडिक सॉइल में बनता है।
ऐसी सॉइल में डिकम्पोजिशन की क्रिया काफ़ी तेज, काफ़ी धीमी गति से होती है। इस कारण बनने वाला ह्यूमस कठोर, नॉन पोरस, खनिज लवणों की कमी युक्त तथा काले व भूरे रंग का ह्यूमस निर्मित होता है, जिसे मोर ह्यूमस कहा जाता है। दूसरा ह्यूमस है मल ह्यूमस। यह पूरी रूप से अपघटित ह्यूमस है और अधिक पीएच, लगभग पीएच फाइव वाली सॉइल में पाया जाता है। ऐसी सॉइल में अपघटन की प्रक्रिया काफ़ी तेज़ी से होती है और इस कारण से बनने वाला ह्यूमस लूज, पोरस और हल्के भूरे रंग का होता है। अब देखते हैं हम मोर ह्यूमस और मल ह्यूमस में अंतर। तो मोर ह्यूमस मृदा में अपघटनकारी जीवों की न्यूनता के कारण बनता है, जबकि मल ह्यूमस अपघटनकारी जीवों के बाहुल्य से बनता है। मोर ह्यूमस की परत कठोर और नॉन पोरस होती है। इसके विपरीत मल ह्यूमस की परत लूज, ढीली तथा पोरस, रंध्रमय होती है। मोर ह्यूमस में अपघटन की क्रिया मंद गति से होती है, जबकि मल ह्यूमस में अपघटन की क्रिया तीव्र गति से होती है। मोर ह्यूमस में खनिज लवण कम मात्रा में होते हैं, इसके विपरीत मल ह्यूमस में खनिज लवण और ह्यूमस बराबर मात्रा में होते हैं। मोर ह्यूमस वाली मृदा में केंचुए नहीं पाए जाते हैं, इसके विपरीत मल ह्यूमस वाली मृदा में केंचुए अधिक संख्या में पाए जाते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है इम्पोर्टेंस ऑफ ह्यूमस, ह्यूमस का महत्व। ह्यूमस कोलोइडी प्रकृति का पदार्थ है, इस कारण यह अपनी सतह पर काफ़ी अधिक जल धारण करता है। अतः ह्यूमस की उपलब्धता के कारण सॉइल की वाटर होल्डिंग कैपेसिटी, जल धारण क्षमता बढ़ जाती है। ह्यूमस में पोषक तत्व जैसे potassium, calcium, magnesium, calcium, iron आदि आदि का बाहुल्य होता है और ये न्यूट्रिएंट्स पौधे के विकास एवं वृद्धि के लिए आवश्यक होते हैं। ह्यूमस से सूक्ष्म जीव जैसे बैक्टीरिया, फंजाई तथा मैक्रो ऑर्गेनिज्म जैसे केंचुए आदि पोषक पोषण प्रा, प्राप्त करते हैं और ये जीव मिट्टी की उपजाऊ क्षमता को बनाए रखते हैं। ह्यूमस की प्रकृति एसिडिक होती है तथा यह मृदा में उपस्थित अल्कलाइन लवणों से संयुक्त होकर मृदा की क्षारकता को कम कर देती है। ह्यूमस सॉइल की पोरोसिटी को बढ़ा देता है, जिससे सॉइल में एरेशन, वातन बढ़ जाता है और अच्छे एरेशन वाली मृदा पौधे की वृद्धि और विकास के लिए काफ़ी सपोर्ट प्रदान करती है। धन्यवाद।